व्युत्क्रम समानुपात व्युत्क्रम सीधा का विलोम है। एक व्युत्क्रम में यदि एक मात्रा में वृद्धि होती है तो दूसरी मात्रा में भी समान अनुपात में कमी होती है। इस प्रकार हम कहते हैं कि दोनों मात्राएं व्युत्क्रम रूप से संबंधित हैं। आइए एक उदाहरण लें। उदाहरण, माना 20 पुरुष एक घर का निर्माण 6 दिनों में करते हैं। यदि पुरुषों की संख्या बढ़कर 30 हो जाती है तो वे घर का निर्माण 4 दिनों में करेंगे। पुरुषों की संख्या, लिया गया समय 20, 6, 30। पुरुष बढ़ते हैं, समय घटता है। हम अवलोकन करते हैं कि श्रमिकों की संख्या में वृद्धि होने पर घर के निर्माण में लगने वाला समय कम हो जाएगा। इस प्रकार जब हम एक मात्रा को बढ़ा रहे हैं तो दूसरी मात्रा घट रही है। इसलिए हम कह सकते हैं कि पुरुषों की संख्या और लिए गए समय के बीच व्युत्क्रम समानुपातता है। 30 पुरुषों द्वारा इमारत का निर्माण पूर्ण करने में कितना समय लगेगा, आइए ज्ञात करें। विचार कीजिए, x पुरुष चर हैं और y चर लिया गया समय है। यदि दो मात्राएं x और y व्युत्क्रम अनुपात में हैं, फिर उनका गुणनफल स्थिरांक होगा। सबसे पहले x बटा y के अनुपात का परिकलन कीजिए, यह c का मान देता है। X बटा y बराबर c, 20 बटा 30 बराबर c, 2 बटा 3 बराबर c और x बराबर cy में मान रखिए। हम प्राप्त करते हैं x बराबर दो बटा तीन गुणा छः बराबर चार दिन। यदि कोई ऐसी स्थिति है जिसमें एक चर में वृद्धि होने पर दूसरे चर में कमी होती है, तो यहाँ दिखाए अनुसार एक समूह नियम का उपयोग कीजिए। चर एक, चर दो, A, B, C, D, A C बराबर बी डी अथवा ए बटा डी बराबर बी बटा सी।